हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है LearnIT के एक और नए वीडियो में। और बिना टाइम वेस्ट किए चलिए नया टॉपिक शुरू करते हैं। तो इस नए सेगमेंट में हम टॉपिक फोर के बारे में बात करेंगे, जो कि है चैप्टर का नाम प्लांट किंगडम। इसके पहले सेगमेंट में हम बहुत सारे टॉपिक्स पढ़ चुके हैं, जैसे कि हमने Algae के बारे में बात करी, जो कि किसका पार्ट था, Bryophyta, Pteridophyta, Thallophyta, इन सब के बारे में हम पढ़ चुके हैं। तो आज एक नया टॉपिक लेते हैं जिसका नाम आता है टेरिडोफाइट्स। इस टेरिडोफाइट्स को हम क्या बोलते हैं, ये पहले टेरेस्ट्रियल प्लांट्स हैं जिनके अंदर आपको वैस्कुलर टिश्यूज देखने को मिलते हैं। अब आप बोलेंगे कि वैस्कुलर टिश्यूज होते क्या हैं। वैस्कुलर टिश्यूज ऐसा अरेंजमेंट होता है दो चीज़ का, जाइलम और फ्लोएम का, जो क्या करेगा, प्लांट के अंदर इधर से उधर ट्रांसपोर्ट करेगा। देखो टेरिडोफाइट्स जो है, अब ये जो लेवल आ जाता है ये हायर प्लांट का लेवल आता है, और यहाँ पर आपको रूट, स्टेम और लीफ देखने को मिलती है। इसीलिए यहाँ पर जो भी डिस्ट्रीब्यूशन होगा मटेरियल का, उसके लिए एक प्रॉपर चेम्बर की जरूरत होती है, प्रॉपर सिस्टम की जरूरत होती है। तो टेरिडोफाइट्स के अंदर ही आप सबसे पहले क्या देख सकते हो, जाइलम और फ्लोएम जैसे वैस्कुलर टिश्यूज देख सकते हो। इसीलिए इनका एक और नाम कहा गया है वैस्कुलर क्रिप्टोगेम्स, यानी टेरिडोफाइट्स को आप वैस्कुलर क्रिप्टोगेम्स के नाम से भी जान सकते हो। अब एक और चीज़ है कि यहाँ पर टेरिडोफाइट्स को बोटेनिकल स्नेक क्यों कहा गया है। देखो एनिमल किंगडम पे जो रेप्टाइल्स थे, जो रेंगने वाले जानवर थे, वो सबसे पहले पानी के बाद में कहाँ रहना चालू करे थे, ज़मीन पे रहना चालू करे थे। इसके पहले जितना भी हमने पढ़ा है Bryophyta एटसेट्रा, Thallophyta एटसेट्रा, उसके अंदर वो सारे प्लांट्स पानी के अंदर प्रेजेंट थे। अब ये जो पहले प्लांट है जो पानी छोड़ के कहाँ पर आए हैं, ज़मीन पे आके रहना चालू करे हैं, इसीलिए इनको क्या कहते हैं हम, बोटेनिकल स्नेक्स भी कहा जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं तो प्लांट की बॉडी, जो टेरिडोफाइट्स हैं, इनकी प्लांट बॉडी कैसे डिफ्रेंशिएट की जाती है। तो बेसिकली तीन पार्ट्स में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं हम, मतलब इनके अंदर आपको रूट सिस्टम भी मिल जाएगा, स्टेम सिस्टम भी मिल जाएगा और लीफ का सिस्टम भी मिल जाएगा। और जो स्टेम होगी वो राइजोमेटस होगी और वो रीजनरेट होगी जब उसके सारी एरियल पार्ट्स खत्म हो जाएंगे तब। एरियल पार्ट्स मतलब ऊपर के सारे पार्ट्स आपके खत्म हो जाएंगे तब। नेक्स्ट बात करते हैं लीव्स की साइज के बारे में। तो यहाँ पर छोटी से लेकर बड़ी साइज की लीव्स आपको प्रेजेंट मिल जाएगी, जिसके अंदर अलग-अलग टाइप के वेनेशंस मिलेंगे। लीव्स के अंदर दो टाइप होते हैं, वेजिटेटिव और फर्टाइल। और फर्टाइल लीव्स की जहाँ तक बात करते हैं तो सिर्फ फर्टाइल लीव्स के पास एक स्पेशल चीज़ होती है जिसको बोलते हैं स्पोर, और ये स्पोर को हम कहते हैं स्पोरोफिल, जो आगे जाके रिप्रोडक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। इस सेगमेंट में हम पढ़ेंगे टेरिडोफाइट्स का कितने पार्ट्स में classification होता है। तो टेरिडोफाइट्स आगे जाके चार चीज़ों में क्लासिफाई होता है या चार क्लासेस में डिवाइड होता है। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट से, जिसको बोलते हैं Psilopsida, second is Lycopsida, third is Sphenopsida and fourth one is Pteropsida. So these are the four classification of the pteridophytes.
नेक्स्ट सेगमेंट में जो classification दिया गया है किसका, Pteridophyta का इनटू फोर पार्ट्स, जो हम पहले इसके पहले जस्ट पढ़ चुके हैं, उस classification के अंदर हमको बोला गया है कि ये classification तीन साइंटिस्ट ने दिया है, जिनका नाम है स्मिथ, बोल्ड और जिमरमैन। अब ये जो चार classification है इसको हम ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ने वाले हैं, क्योंकि सीबीएसई की गाइडलाइंस और एनसीईआरटी की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर ज़्यादा इसको इम्पोर्टेंस नहीं देना है। ये ध्यान रखना है कि हमको हर एक चीज़ का दो-दो पॉइंट याद हो और जाके एंड में जो एग्जाम्पल्स लिखे हैं उस एग्जाम्पल्स का नाम ज़रूर याद रखना है, क्योंकि ये क्लियरली मेंशन है कि आपको इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी और इनके नाम तो याद होने ही चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं, हम सारे को एक साथ ही कॉमन ले लेते हैं कि सिलोफाइटा के अंदर या लाइकोफाइटा, स्फिनोफाइटा और टेरोफाइटा के अंदर हमको क्या डिफरेंस है। तो पहला वाला जो है जिसको बोलते हैं सीलोफाइटा, यहाँ पर आपको जो सिस्टम मिलेगा वो मोस्ट प्रिमिटिव है, मतलब सबसे पुराना मिलेगा, यानी यहाँ पर जो डिफ्रेंसिएशन है वो अलग-अलग तरीके से पूरा डेवलप नहीं हो पाया, मतलब स्टेम, रूट्स और लीव्स का डिफ्रेंसिएशन नहीं हो पाया। बाकी सारे के अंदर लाइकोफाइटा और स्फेनोफाइटा के अंदर आपको दिखने को मिलता है डिफ्रेंसिएशन बॉडी का इनटू three पार्ट्स, और टेरोफाइटा के अंदर बहुत ही अच्छा वेस्कुलर सिस्टम मिलता है, मतलब जाइलम और फ्लोएम भी मिलता है और डिफ्रेंसिएशन भी मिलता है, मतलब प्लांट बॉडी को डिफ्रेंशिएट इनटू three पार्ट्स कर रखा है। नेक्स्ट बात करते हैं सीलोफाइटा के अंदर फोटोसिंथेटिक स्टेम होती है, मतलब फोटोसिंथेसिस जो होगा वो स्टेम के थ्रू प्रेजेंट होगा। लीव्स आपको सीलोफाइटा के अंदर एब्सेंट होती है क्योंकि उसके अंदर कोई डिफ्रेंसिएशन नहीं है। बाकी सब के अंदर आपको रूट्स और स्टेम और लीव्स देखने को आसानी से मिल जाएगी। अगर आपको यहाँ पर एग्जाम्पल्स देखने हैं तो नीचे एग्जाम्पल्स लिख रखे हैं, सभी के एक एक एग्जाम्पल आप याद कर सकते हैं, तो आपको क्या रहेगा, एग्जाम के लिए प्रिपरेशन आसानी से हो जाएगी और हमारी जो एनसीईआरटी और सीबीएसई की तरफ से जो गाइडलाइंस है वो भी कंप्लीट हो जाएगी। इस सेगमेंट में हम बात करते हैं इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में, मतलब इनका इंपॉर्टेंस क्या है, किस तरीके से हमको इससे पैसे मिल सकते हैं या कौन सा प्लांट कितनी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस रखता है। फर्स्ट बात करते हैं तो यहाँ पर टेरिडोफाइट्स के अंदर एक प्लांट है जिसको बोलते हैं ड्रायोटेरिस। अब ये ड्रायोटेरिस क्या करता है, इसके अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज प्रेजेंट होती है, यानी इस ड्रायोटेरिस के अंडर में जितने भी प्लांट्स आते हैं वो सारे मेडिसिनल कैटेगरी के आते हैं, मतलब वो मेडिसिन में यूज होते हैं किसी ना किसी चीज़ को बनाने में, दवाइयों एक्सेट्रा में। नेक्स्ट बात करते हैं, ये सॉइल बाइंडिंग में भी वर्क करता है, मतलब सॉइल को एक जगह पे बांधे रखता है जिसके कारण सॉइल इरोशन नहीं हो पाता है और हमारी सॉइल क्या रहती है, सेफ एंड सिक्योर रहती है। नेक्स्ट, बहुत सारे पार्ट्स के अंदर वर्ल्ड के इसको ऑर्नामेंटल प्लांट के रूप में लिया जाता है, मतलब सजने संवरने के लिए या किसी जगह पे चढ़ाने के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट, इसमें एडिबल पार्ट्स भी होते हैं। एडिबल प्लांट का मतलब होता है किसी किसी प्लांट को हम खा भी सकते हैं, यूज़ भी कर सकते हैं एज ए एडिबल पार्ट।
यहाँ पर एजोला करके एक प्लांट है जो क्रॉप रोटेशन में काम आता है। क्रॉप रोटेशन का मतलब है कि हम खेत के अंदर जब क्रॉप रोटेशन करते हैं, मतलब एक प्लांट के साथ में दूसरा प्लांट लगाते हैं और उसकी सीरीज बनाते हैं, जिसके कारण हमको आउटकम अच्छा मिलता है प्लांट का, तो उस टाइप में भी हमको यहाँ पर यूज में आता है। सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन में भी यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है ये पूरा का पूरा टेरिडोफाइट्स। मतलब एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन लेके इंपॉर्टेंट प्लांट्स को प्रोवाइड कर देता है, जो प्लांट खुद ये नाइट्रोजन फिक्स नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं तो यहाँ पर ये सारा प्लांट जितने भी हैं वो क्या करते हैं, दूसरे प्लांट को जो बंजर रॉक्स है या सॉइल है उस पर डेवलप होने का मौका देते हैं। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है जिसको बोलते हैं स्फैग्नम। स्फैग्नम क्या करता है, जो भी आपके नए सीड्स हैं गार्डन के अंदर, जो प्लांट कट करके इधर से उधर ट्रांसपोर्ट करते हैं हम, उनको अगर मॉइस्ट रखना है, जैसे कि ट्रांसपोर्ट करने के टाइम पे हमको इन पे, इनको अंदर किस में रखना पड़ेगा, पानी के अंदर रखते हैं या किसी एक ऐसी मॉइस्ट जगह पे रखते हैं जिसके कारण ये क्या करें, मुरझा ना जाए, तो हम क्या यूज़ कर सकते हैं, स्फैग्नम यूज़ कर सकते हैं। जब हम किसी भी गार्डन के सीड्स को या कट प्लांट के पार्ट को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट करते हैं या प्रोपोगेट करते हैं तो। कि लास्ट सेगमेंट के बारे में बात करते हैं हम जिम्नोस्पर्म के बारे में। अब जिम्नोस्पर्म के साथ में एंजियोस्पर्म का भी हम डिफरेंस बिटवीन साथ साथ में करते जाएंगे। मतलब यहाँ पर जो भी हम पढ़ेंगे इसका जस्ट उल्टा एंजियोस्पर्म हो जाएगा। मतलब जिम्नोस्पर्म के अंदर नेकेड सीड प्रेजेंट होते हैं, मतलब यहाँ पर जो ओवरी वॉल होती है प्लांट के अंदर उसके ऊपर कोई कवरिंग नहीं होती, मतलब इसके जो फ्रूट होंगे उसके ऊपर कोई कवरिंग नहीं होगी, इसीलिए इनको हम क्या कहते हैं, फ्लावरलेस सीड बियरिंग प्लांट। मतलब इसके अंदर प्लांट्स के अंदर फ्लावर्स प्रेजेंट ही नहीं होंगे क्योंकि यहाँ पर कोई भी कवरिंग प्रेजेंट नहीं है। तो सेम उल्टा हो जाएगा एंजियोस्पर्म के अंदर, वो फ्लावर्ड प्लांट होंगे, उसके अंदर सीड्स के ऊपर कवरिंग होगा, मतलब फ्रूट्स के ऊपर कवरिंग मिलेगा। नेक्स्ट ओव्यूल यहाँ पर एनक्लोज नहीं होते ओवरी वॉल के अंदर, मतलब उनको कवर करने के लिए कुछ चीज़ है नहीं, पर एंजियोस्पर्म में ज़रूर होगा। यहाँ पर ये जो जिम्नोस्पर्म है ये डोमिनेंट करते थे जुरासिक पीरियड को, मतलब जो डायनासोर का पीरियड था जिसको हम जुरासिक पीरियड बोलते हैं, ये प्लांट बहुत डोमिनेटिंग थे उस टाइम पे, मतलब इनकी इनकी जो क्वांटिटी थी, इनका जो एरिया कंज्यूम था वो बहुत ज़्यादा था। जिम्नोस्पर्म के अंदर आप जो प्लांट देखोगे वो मीडियम साइज के ट्री, लंबे ट्री और श्रब्स देखने को मिलते हैं। वहाँ पर एंजियोस्पर्म क्या होते हैं, बहुत ही बड़े-बड़े प्लांट्स होते हैं, ट्रीज होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर सिस्टम जो होता है वो टैप रूट सिस्टम प्रेजेंट होता है और सिस्टम आपको ब्रांच्ड और अनब्रांच्ड दोनों के अंदर सिस्टम में प्रेजेंट मिलेगी। लीव्स की जहाँ तक बात करते हैं तो लीव्स बहुत अडेप्टेबल होती है, किस किस कंडीशन के अंदर, एक्सट्रीम टेम्परेचर दे दो उसको ह्यूमिडिटी में भी रह जाएगी, विंड के अंदर भी वो आराम से प्रेजेंट रहे, यानी टूटेगी नहीं, उसको कुछ होगा नहीं। और इसके अंदर आपको संकन स्टोमेटा मिलेंगे, जैसे कि एग्जाम्पल हम पाइनस का ले सकते हैं। लीव्स की जहाँ तक बात करते हैं तो ये सिंपल और कंपाउंड दोनों कैटेगरीज में प्रेजेंट होती हैं और यहाँ पर वैस्कुलर सिस्टम फुल्ली डेवलप्ड होता है या वेल डेवलप्ड होता है इनटू जाइलम एंड फ्लोएम। बस एक ही चीज़ है कि जाइलम के अंदर वेसल्स प्रेजेंट नहीं होंगे।
लास्ट सेगमेंट में हम बात करेंगे इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की, जो कि है जिम्नोस्पर्म्स की। अब जिम्नोस्पर्म्स क्या करता है, हमें बहुत सारा फर्नीचर प्रोवाइड करता है जिसको बोलते हैं टिम्बर्स। मतलब आपको पेंसिल बॉक्स बनाना हो, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनाने हो, तो हमको स्पेशलाइज्ड काइंड ऑफ वुड चाहिए रहता है, तो वो हमको कहाँ से मिलता है, जिम्नोस्पर्म के प्लांट से देखने को आसानी से मिल जाता है। रेजिन्स बनाना है, टर्पेंटाइन्स बनाना है, मतलब जो भी आप, अ, ऐसे, रबरी सब्सटेंस के मटेरियल बनाते हो जिसके कारण हम क्या करते हैं, हमारे घर पे पुताई कर सकते हैं या किसी भी चीज़ की पेंटिंग कर सकते हैं, तो वो हमको कहाँ से मिलता है, इस टाइप के जिम्नोस्पर्म से देखने को मिल जाता है। अब एडिबल सीड्स भी देखने को मिलते हैं। अब एडिबल सीड्स आप बोलेंगे तो जो भी सीड्स हम खा सकते हैं किसी भी तरीके से, वो भी हमको यहाँ पर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के अंदर जिम्नोस्पर्म दे देता है। मेडिसिनल प्लांट्स की बात करते हैं तो मेडिसिनल प्लांट्स हमको यहाँ पर एक एफिड्राइन मिलता है, जिससे एफिड्रा से एफिडाइन मिलता है। ये क्या करता है, हमें रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम अगर है तो उसको क्योर करने में मदद करता है। और एक और चीज़ ध्यान रखिए कि कैंसर सेल को अगर फ्रीज करना है तो हमारे एक स्पीशीज़ है जिसको बोलते हैं टेक्सस, उससे हमको एक मटेरियल मिलता है जिसको बोलते हैं टेक्सोल। ये टेक्सोल क्या करता है कि कैंसर सेल्स को फ्रीज करने की कैपेसिटी रखता है। तो ये सारे थे हमारे इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इस पूरे टॉपिक के अंदर। आशा है कि आपको सारे टॉपिक्स इजीली समझ में आ रहे होंगे। हम LearnIT पे आपके लिए ईजी और सिंपल लर्निंग मटेरियल बनाते रहते हैं, जिसके कारण आपकी लर्निंग और लिसनिंग कैपेबिलिटीज इंक्रीज होती रहेगी। अगर आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है या आपको कोई टॉपिक हार्ड लगता है या कुछ टॉपिक को आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको हमारा वर्क अच्छा लगता है तो प्लीज़ उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को हिट करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप अपडेटेड रहें। Stay healthy, stay fit, bye bye.